हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल स्विताज किचिन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी कुछ औरी के साथ खाने वाली आलू की सब्ची बहुत ही जल्दी बन जाएगा और बहुत ही ज्यादा स्वाधिस्ट बनता है ये बिल्कुल हलुआ ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है और बहुत ही कम मेहनत में ये बन जाएगा बहुत ही जल्दी बन कर तयार हो जाएगा और सबको पसंद आएगा ऐसे ही एजी और क्वीक रेसिपी के लिए अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और हिट देबल आइकन फॉर न्यू रेसिपी प्लीज सब्सक्राइब जरूर किजेगा और कमेंट करके जरूर बताएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी चलिए स्टार्ट करते हैं कडाही को गरम कर लेंगे उसमें वन टेबल स्पूम मस्टर्ड डालेंगे उसके बाद उसमें हम पंच फूरन डालेंगे जिसमें जीरा, मेथी दाना, अजवायन, कलोजी, बेट चीली, ड्राई, और मस्टर्ड सीद, सरसोकदाना, सारे मसाले मिलाकर बस वन टी स्पून होना चाहिए उसके बाद इसमें हम क्रस्ट किया हुआ जिंजर और हरी मिर्च डालेंगे, इसको हमने कूट लिया है, एक इंच अधरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च, इसके बाद इसमें एक बरा टमाटर चॉप किया हुआ डालेंगे, बिल्कुल महीन चॉप नहीं है, बिल्कुल ऐसे ही, उसके बाद हलका सा नमक डाल देंगे, जिससे की जीरा पाउडर डालेंगे वन टी स्पून धनिया पाउडर वन टी स्पून कास्मीरी रेट चीली पाउडर इससे बहुत ही अच्छा कलर आएगा सबजी का और ज्यादा तीखा भी नहीं होगा इसके बाद वन टी स्पून आमचूर पाउडर ये तो मस्ट है इसको इसकी पना करें और हाफ टी स्पून गरम मसाला और वन टी स्पून कसूरी मिथी डाल कर अच्छी तर इससे इसको मिला लेंगे और फडाई करेंगे कुछ मिनट के लिए इसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको ढग कर पकाएंगे अब इसमें हम 140 टी स्पून टर्माडी पाउडर डालेंगे कलर के लिए मिक्स कर लिजे और इसको ढग कर थोड़ी देर के लिए हम पका लेंगे जब तकि मसाला फ्राई ना हो जाए अच्छी तरह से देखिए मसालों से ओल सेपरेट हो गया है मतलब कि मसाला भून चुका है अब इसमें हम पानी डालेंगे ग्रेवी के लिए ये सबजी जब हम बनाते हैं तो उसमें पानी थोड़ा ज़्यादा डालते है पानी डालने के बाद इसको ढख लेंगे जब तक उबाल ना आए इसमें ये बोयल हो गया है एक उबाल इसमें आ गया अब इसमें हम हाफ टी स्पून हिंग डालेंगे इसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और इसी इस टेस्ट पर आप डालिए हिंग को हिंग डालकर अच्छी तरह से इसको मिला लेंगे हम और इसके बाद मैस्क पोटाइटो डालेंगे जिसको हमने रफली हाथ से ऐसे ही तोड़ लिया है कुछ छोटा कुछ बड़ा ऐसे ही आप इसमें आलू डालें यह उबला हुआ अलू है ठंडा है आलू डालकर इसको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे ग्रेवी के साथ अब इसको ढख कर फिर से पकाएंगे जिसे की आलू में मसाला अच्छी तरह से मिल जाए अब इसमें हम हाफ टीस्पून ब्लैक सॉल डालेंगे काला नमक इसे बहुत यह अच्छा टेस्ट आता है इसका देखिए यह लगबग पक गया है अब इसमें हम फ्रेश हरा धनिया डालेंगे धनिया डालने के बाद बस एक मिनिट के लिए इसको ढख देंगे लो फ्लेम पर पस सबजी रेड़ी है यह सबजी बनाईए और कचोड़ी बनाईए बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही जल्दी बन जाता है कुछ भी पीशने की जरूरत नहीं है अराम से आप इसे बना सकते हैं संडे के दिन तो जरूर इसको ट्राइ कीजिए देखे कितना टेस्टी लग रहा है और खाने में भी उतना ही टेस्टी लगता है देखे इसके साथ कचोड़ी जरूर बनाईए बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा और इसे अब बार बार जरूर बनाएंगे एक बार बनाएंगे तो ऐसे ही इजी एंड क्विक रेसीपी के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए प्लीज लाइक सब्सक्राइब एंड हिट देबल आइकन फोर न्यू रेसीपी और प्लीज कमेंट करके जरूर बताईएगा आपको रेसीपी कैसी लगी थैंक यू